Hello everyone, welcome to agriculture Adda247। तो बच्चों आज हम लोग अब पढ़ रहे हैं Production Technology of Banana। जैसा कि आपने थंबनेल में देखा होगा, तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं Production Technology of Banana। तो हम लोग आज शुरू करेंगे बनाना के बारे में पढ़ेंगे, कोशिश करेंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें हम लोग बनाना की पढ़ें। Good evening RC, good evening. तो क्या है कि आज हम लोग बनाना के बारे में पढ़ेंगे, ज़्यादा डिटेल में स्टडी करेंगे। मंडे को जैसा कि आपका डिसाइडेड रहता है कि मंडे को एमसीक्यू का सेशन रहता है, ठीक है, तो कोशिश करेंगे कि मंडे को एमसीक्यू रखें, ठीक है। जो भी हमने इधर पढ़ा है वो सारी चीज़ें हम एमसीक्यू के रूप में पढ़ेंगे। गुड इवनिंग अंकित। तो हम लोग शुरू करते हैं आज का अपना सेशन और आज का अपना क्लास बनाना। तो बनाना के बारे में मोस्टली आपको मालूम है कि बोटेनिकल नेम और फैमिली लगभग लगभग जितने आप लोग ग्रेजुएट तो होंगे ही, ज़्यादातर स्टूडेंट्स ग्रेजुएट होंगे या कर रहे होंगे, तो ये सारी चीज़ें तो बेसिक हैं, आपको पता होंगी कि इसका फैमिली और बोटेनिकल नेम क्या होता है, ये सारी चीज़ें कहाँ पे ओरिजिन है, जैसे साउथ ईस्ट एशिया में, ये चीज़ें आपको पता है। तो ये चीज़ें हम लोग शुरू करते हैं, ठीक है। चलते हैं, हम लोग शुरू करते हैं बनाना। आज हम लोग पढ़ते हैं, ठीक है। तो ये आपका बनाना है, क्या है बनाना। मूसा स्पीसीज यहाँ पे इसलिए लिखा हुआ है क्योंकि बनाना की बहुत सारी स्पीसीज होती हैं। आपको मालूम है कि बनाना की बहुत सारी स्पीसीज हैं, मूसा एक्यूमिनाटा, मूसा बाल्बुसियाना, ठीक है, मूसा पैराडिस्का और मूसा टेक्सटाइलिस वगैरह वगैरह, बहुत सारी स्पीसीज मूसा की होती हैं। तो उन सारी स्पीसीज को ध्यान में रखते हुए काफ़ी सारी चीज़ें आपकी हैं, तो इसलिए मोस्टली जो आपका कल्चरेबल बनाना है, गुड इवनिंग भूमिका, ठीक है, जो आपका आ, मतलब पार्थनोकार्पिक फ्रूट है जो खाने के लिए बनाया गया है, एडिबल फ्रूट है, वो मैंने आपको शायद पिछली क्लास में बताया था कि वो दो स्पीसीज से मिलके बना है, मूसा एक्यूमिनाटा और मूसा बाल्बिसियाना। ये दोनों प्लांटेन स्पीसीज थी। प्लांटेन स्पीसीज से इन दोनों का क्रॉस करा के मूसा एक्यू सॉरी मूसा एक्यूमिनाटा और मूसा बाल्बिसियाना का क्रॉस कराया गया, जिससे आपका क्या बना, जिससे आपका मूसा पैराडिस्का बना। तो आपको मूसा पैराडिस्का भी आपको बहुत जगह देखने को मिलता है। फैमिली इसकी म्यूसेसी है। ओरिजिन प्लेस आपको मालूम है कि इसका जो ओरिजिन प्लेस है वो साउथ ईस्ट एशिया है। क्या है? साउथ ईस्ट एशिया है, ठीक है। Banana is one of the oldest fruit known to mankind and also important food for man. आपको मालूम है कि सबसे पुराना फूड है, पहले प्लांटेन के रूप में खाया जाता था, फिर हाइब्रिडाइजेशन हुआ और इन सारी चीज़ों को करके बाद में क्या बनाया गया, इसको अच्छा और बनाया गया, जो पार्थनोकार्पिक फ्रूट होता है, जिसमें सीड तो होता है लेकिन वो सीड किसी काम का नहीं होता है। ओरिजिन आपको मैंने बता दिया, साउथ ईस्ट एशिया।
इसको, इसको एप्पल ऑफ क्या कहते हैं, एप्पल ऑफ पैराडाइज कहते हैं, ठीक है। और इसको कल्पतरू भी कहते हैं। क्या कहते हैं? कल्पतरू भी कहते हैं। क्यों? क्योंकि इसकी जो आ, आ, जो बनाना है वो आप जानते हैं कि इसकी जो बनाना का जो यूज़ है वो पूजा में काफ़ी ज़्यादा किया जाता है। बहुत जगहों पे क्या होता है कि बनाना को आ, किसके किसमें इस्तेमाल किया जाता है, जो पूजा पाठ की जाती है उसमें एज ए पवित्र वृक्ष। कल्पतरू का कल्पतरू का मतलब होता है as a virtue virtue tree, यानी कि जो पवित्र होता है, पवित्रता से इसको रिलेट किया जाता है, ठीक है। इतनी बात आपको समझ में आ गई। ये रिच सोर्स होता है एनर्जी का, इसमें एक सौ सैंतीस किलो कैलोरी पर 100 ग्राम में होता है। आपको मालूम है कि बनाना जब आप खाते हैं तो काफ़ी ज़्यादा एनर्जी आपको प्रोवाइड करता है, ठीक है। और it is a good laxative, इसमें लैक्सेटिव होता है, इसमें जो शुगर का परसेंटेज होता है वो लगभग कितना होता है, लगभग 27% होता है। कितना? लगभग 27% होता है। किसमें? ये राइप बनाना में होता है। किसमें? राइप बनाना, यानी कि जो पका हुआ बनाना है आपका, जो बनाना पका है उसमें कितना होता है, उसमें 27% शुगर आपका पाया जाता है। ये यहाँ से क्वेश्चन आपको बन जाते हैं, ठीक है। अब चलो आगे बढ़ते हैं। Edible banana are mostly hybrids of two species. मैंने आपको बताया था कि ये दो हाइब्रिड स्पीसीज का क्रॉस है। पहला मूसा एक्यूमिनाटा, ठीक है, और दूसरा मूसा बाल्बिसियाना। इन दोनों का क्या है, ये हाइब्रिड क्रॉस है जिससे ये स्पीसीज डेवलप हुई है। ये कैसा सेट करता है फ्रूट, पार्थेनोकार्पिक फ्रूट सेट होते हैं, ठीक है बच्चा, इतनी बात समझ में आई। उसके बाद एक बनाना स्पीसीज है जिसको मूसा टेक्सटाइलिस कहते हैं। क्या कहते हैं? मूसा टेक्सटाइलिस कहते हैं, जो फाइ, जो फाइबर पर्पस के लिए, किसके लिए? फाइबर यानी कि रेशे के पर्पस के लिए इस्तेमाल की जाती है। It is well known for their strong fibre. देखो टेक्सटाइल याद करने का तरीका समझो। टेक्सटाइल का मतलब क्या होता है? टेक्सटाइल का मतलब आप जानते हो कि टेक्सटाइल इंडस्ट्री यानी कि कपड़ा इंडस्ट्री से संबंधित होता है, तो इसलिए इसी की स्पीसीज के पीछे लगा है टेक्सटाइलिस। और मूसा आप जानते हैं कि मूसा बनाना को कहते हैं, तो क्या हो गया आपका, हो गया मूसा टेक्सटाइलिस, ठीक है। इतनी बात समझ में आई, ये याद रखना, यहाँ से क्वेश्चंस आपके बन जाते हैं, ठीक है। इतना तो आपको समझ में आया होगा, समझ में आया कि नहीं आया क्वेश्चन बताओ जल्दी से, ठीक है, बताओ समझ में आया कि नहीं आया बच्चा, ठीक है। इतनी तो आपको बात समझ में आ गई होगी, ठीक है। अब आगे चलते हैं, आगे चलें, चलिए आगे चलते हैं और आगे देखते हैं क्लाइमेट की बात करते हैं। किसकी? क्लाइमेट की, ठीक है। क्लाइमेट की बात करें तो ये ह्यूमिड ट्रॉपिक प्लांट है, यानी कि ह्यूमिडिटी को पसंद करने वाला पौधा होता है। कैसा? ह्यूमिडिटी को पसंद करने वाला पौधा होता है और इसको मॉइस्चर लविंग प्लांट भी कहते हैं। क्या कहते हैं इसको? मॉइस्चर लविंग मॉइस्चर लविंग प्लांट भी कहते हैं। क्या कहते हैं? मॉइस्चर लविंग प्लांट। ठीक है, इतना तो आपको समझ में आ गया। ह्यूमिट्रॉपिक प्लांट है, यानी कि जहां पे ह्यूमिडिटी होती है ज़्यादा वहां पे आपका ये अच्छे से ग्रो करता है। और कैसा होता है? मॉइस्चर लविंग प्लांट है। Temperature range from 10 degree to 40 degree with an average of 23 degree. <coughs> जो इसकी ग्रोथ होती है, तो सबसे बढ़िया ग्रोथ है वो 10 से 40 डिग्री सेंटीग्रेड के बीच में अच्छी होती है। लेकिन जो इसकी एवरेज ग्रोथ, एवरेज टेम्परेचर का मतलब आप समझते हैं minimum temperature plus maximum temperature upon two, यानी कि मिनिमम और मैक्सिमम टेम्परेचर को अगर जोड़ के दो से डिवाइड करेंगे तो क्या हो जाएगा, तो आपका जो एवरेज निकलेगा उसको एवरेज टेम्परेचर बोला जाता है। इसकी ग्रोथ के लिए जो टेम्परेचर चाहिए होता है वो 23 डिग्री चाहिए होता है। कितना चाहिए होता है? कभी-कभी क्वेश्चंस यहाँ से बनते हैं एग्जाम में और क्वेश्चन में पूछा जाता है कि एवरेज टेम्परेचर जो होता है वो कितना चाहिए होता है, तो ये आपका एवरेज टेम्परेचर होता है। उसके बाद यहाँ से क्वेश्चन बनता है, क्वेश्चन ये बनता है कि जो आ, यहाँ पे लिखा है less than 10 degree centigrade is unsuitable since they lead to a condition called choke और इम्पेडेड इन्फ्लोरिसेंस। <coughs> यहाँ पे एक चीज लिखी है कि अगर टेम्परेचर 10 डिग्री सेंटीग्रेड से नीचे चला गया तो क्या होगा, तो क्या हो जाएगा, तो ये चोक और इम्पेडेड इन्फ्लोरिसेंस, यानी कि इसी को अगर दूसरी भाषा में बात करें तो चोक थ्रोट भी बोलते हैं। क्या? चोक थ्रोट भी बोलते हैं, यानी कि थ्रोट मीन्स होता है गला। तो जो एक तरीके से देखा जाए तो जो केले का जो मेन स्टेम होता है उसका जो थ्रोट होता है या जो इन्फ्लोरिसेंस जहाँ पे बनता है वो क्या हो जाता है, वो एक तरीके से चोक हो जाता है। यहाँ से क्वेश्चन आपका बनता है, ये एक तरीके का फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर है या आपका ये तभी आ, आ, उसमें आता है जब आपके क्लाइमेट का या जब आप जहाँ पे प्लांटिंग करे हैं वहाँ का जो टेम्परेचर है वो 10 डिग्री सेंटीग्रेड से अगर नीचे चला जाता है। इतनी बात समझ में आ रही बच्चा? देखो बच्चों, अगर सेशन अच्छा लगा करे ना तो फिर लाइक शेयर और सब्सक्राइब किया करो और शेयर किया करो अपने दोस्तों के साथ, कमेंट भी डालते रहा करो तो थोड़ा सा अच्छा लगता है मुझे, ठीक है, कि आप लोगों को समझ में आ रहा है। इतनी बात समझ में आई? ये यहाँ से जो मैंने बताया चोक थ्रोट या इम्पेडेड इन्फ्लोरिसेंस, यहाँ से आपके क्वेश्चन बनते हैं। क्वेश्चन सीधा बनता है कि ये किसके कारण होता है, तो ये आपका लो टेम्परेचर, किसके कारण?
लो टेम्परेचर, ठीक है, इतना समझ में आ रहा है। लो टेम्परेचर यानी कि 10 डिग्री से नीचे जब जाएगा तो उसको कंसीडर करेंगे लो टेम्परेचर में, ठीक है, ठीक है। चोक में क्या होता है, चोकिंग हो जाती है, इन्फ्लोरिसेंस की जो ग्रोथ है वो रुक जाती है। चोक का मतलब क्या होता है, नॉर्मल सी भाषा में चोक मतलब कोई चीज का फंस जाना, ठीक है, यानी कि उसकी ग्रोथ का रुक जाना। चोक का मतलब होता है जो इसकी ग्रोथ है, यानी कि जो इन्फ्लोरिसेंस की ग्रोथ है वो आ, आपकी रुक जाती है, जिसकी वजह से क्या हो जाता है, आपका जो प्रॉपर डेवलपमेंट है फ्रूट का, यानी कि फिंगर्स का जो डेवलपमेंट है या बंच का डेवलपमेंट है वो नहीं होता है। क्यों? क्योंकि टेम्परेचर वहां पे आपका क्या हो गया, लो हो गया है। Good evening Boney, good evening बच्चा। आप झांसी से हैं क्या? झांसी लिखे हैं पीछे, ठीक है। तो ये चीज इतनी आपको समझ में I think आ गई होगी। <coughs> इतना समझ में आया, ठीक है। उसके बाद आपको मालूम है कि बनाना, मैंने पिछली क्लास में आपको बताया था कि बनाना मोनो मोनोकार्पिक, ठीक है, कैसा, मोनोकार्पिक हर्बेसियस और आपका मोनोकॉटिलिडनस प्लांट होता है, ठीक है। मोनोकॉटिलिडनस मैंने आपको बताया था कि बॉटनी के हिसाब से जब हम पढ़ा रहे थे तो डाइकॉट और मोनोकॉट मैंने बताया था कि बनाना आपका कैसा है, मोनोकॉटिलिडनस है और साथ में कैसा है, हर्बेसियस है। कैसा प्लांट है, हर्बेसियस प्लांट है। इतनी बात आपको समझ में I think आ गई होगी, ठीक है। आगे बात करते हैं कि एल्टीट्यूड की, मतलब कि जो क्लाइमेट है उसमें जो एल्टीट्यूड है वो कितना चाहिए होता है। तो 1500 मीटर की ऊंचाई तक आप बनाना को ग्रो कर सकते हैं। जो साउथ इंडिया का कुछ हिली रीजन है वहां पे आप इसको ग्रो कर सकते हैं, वो भी कितनी हाइट तक, 1500 मीटर मीन से लेवल तक। कभी कभी 1400 कहीं 1500, तो 100-200 मीटर में इधर उधर कोई दिक्कत नहीं होती है, वो वेरिएशन कर जाता है किताब के हिसाब से, ठीक है। अब बात करते हैं wind velocity more than 80 metre per hour will damage the crop heavily. ये कह रहा है क्यों डैमेज करती है, आपको मालूम है कि जो बनाना का स्टेम होता है बहुत ज़्यादा स्ट्रांग नहीं होता है, तो स्ट्रांग ना होने की वजह से विंड वेलोसिटी अगर 80 सेंटीमीटर है या इससे ज़्यादा है तो फिर क्या हो जाता है, सॉरी 80 सेंटीमीटर कह रहा हूं मैं, माफ करना, 80 मीटर पर आवर अगर है तो वो क्या करेगा, आपकी क्रॉप को डैमेज कर देगा। उसके लिए फिर आपको प्रॉपिंग की सहायता करनी, प्रॉपिंग की सहायता लेनी पड़ेगी। प्रॉपिंग अभी हम आगे आपको बताएंगे कि प्रॉपिंग क्या होता है। Rainfall 100 metre per month is sufficient या इनफ फॉर द प्लांट, यानी कि 100 एम एम वर्षा अगर पर मंथ हो रही है तो ये सबसे ज्यादा सफिशियंट है किसके लिए, बनाना की ग्रोथ के लिए। इतना तो आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है।
<coughs> उसके बाद बात करते हैं सॉइल की। तो soil deep well drained with abundant organic matter, depth one metre. सबसे ज़्यादा जो इंपॉर्टेंट है वो पीएच की बात होती है, तो साढ़े पाँच से लेके आठ pH is sufficient for the cultivation of banana. पाँच दशमलव पाँच से लेके आठ तक जो पीएच है आपका वो सफिशियंट होता है किसके कल्टीवेशन के लिए, बनाना के कल्टीवेशन, कल्टीवेशन के लिए। इतनी बात आपको आई थिंक समझ में आ गई होगी। चलो अब बढ़ते हैं आगे, ठीक है। अब बात करते हैं वैरायटीज़ की। वैरायटी मैंने कोशिश की है कि सारी जो इंपॉर्टेंट वैरायटी हैं जो आपके एग्जाम्स में पूछी जाती हैं वो इसमें मेंशन की जाए, ठीक है। तो वैरायटी की बात करें, ये डेजर्ट लिखा है, डेजर्ट का मतलब आप समझ रहे होगे, या टेबल का जो मतलब मैंने आपको बताया था कि टेबल पर्पस या डेजर्ट, ये डेजर्ट यानी कि एक तरीके का क्या होता है कि जो आप कैसे नॉर्मली बिना पकाए भी खा सकें वो आपके डेजर्ट में कंसीडर होते हैं, ठीक है। जाते हो ना शादी पार्टी में तो डेजर्ट मिलता है, पहले क्या करते हैं, पहले शुरू करते हैं डेजर्ट से, है ना, या स्टार्टर से, ठीक है। तो इस टाइप के टर्म्स होते हैं, तो वही है। तो इसमें आता है ग्रांड नेने जिसको जी नाइन भी बोलते हैं, ठीक है। उसके बाद रोबस्टा, ड्वार्फ कैवेंडिश, ठीक है, रसथाली और वयाल वजही, पूवन, नेंद्रन, रेड बनाना, ठीक है। और आपका कपूरवल्ली, उद्यान, उद्यम, सीओ वन, मट्टी और आपका, ठीक है, सन्नचंद केली एंड नेपुवन Cavendish group are generally preferred for export. देखो जो ड्वार्फ कैवेंडिश का ग्रुप है, ग्रुप का मतलब समझते हो कि कैवेंडिश जिन जिन में पीछे लगा होगा, ग्रुप का मतलब ये होता है कि कई सारी वैरायटीज किसी एक उसमें या किसी एक उससे ग्रुप से निकली होती हैं तो उनको पूरे ग्रुप में कंसीडर किया जाता है, जैसे कैवेंडिश ग्रुप, ठीक है। ग्रुप की अगर बात करें तो जो इनके जीनोम्स भी होते हैं वो क्या होते हैं, वो सेम होते हैं, ठीक है। तो इसलिए इनको ग्रुप्स में भी कंसीडर करते हैं। उसके बाद यहाँ पे लिखा है क्यूलिनरी, यानी कि <coughs> क्यूलिनरी का मतलब है कि वो वैरायटी जो कैसे, वो वैरायटी जो आपके वेजिटेबल पर्पज में इस्तेमाल की जाती हो या फिर जिनको आप कुक करके इस्तेमाल करते हैं, चाहे आप बनाना से उसका चिप्स बनाते हो या फिर आप उसके सब्जी के लिए आप इस्तेमाल करते हो, वो सब किस में कंसीडर होंगी, वो सब आपकी क्यूलिनरी पर्पज में कंसीडर होंगी। इतनी बात समझ में आ रही बच्चों? उसमें मोन्थन, नेंद्रन, बयाल बजे है, ठीक है, एस मोन्थन एंड आपका चकिया, ये इतनी जो वैरायटी है ये आपकी क्यूलिनरी पर्पज से इस्तेमाल होती हैं, ठीक है। इतनी बात तो आई थिंक समझ में आपको आ गई होगी। उसके बाद जो पर्टिकुलर हिली एरिया है उसके लिए कुछ वैरायटीज़ हैं जो हिली एरिया में सीधे सीधे आपके इस्तेमाल आपके ग्रो कराई जाती हैं, जैसे विरूपक्ष की, सिरुमलाई, नमराई, रेड बनाना और आपका मनोरंजिथम, ठीक है, या संत संथना वजही या लदन, ठीक है। ये कुछ वैरायटी हैं, इसमें से जैसे कुछ ये वैरायटी है ये इतनी पॉपुलर नहीं है, ठीक है, ये इतनी पॉपुलर वैरायटीज नहीं है, लेकिन वो कंसीडर होती है, वो साउथ इंडिया के पर्पज से है। अपने यहाँ तो देखो नॉर्थ इंडिया में इतना हिली रीजन है नहीं, तो वहाँ पे इन सारी वैरायटियों का इतना फोकस नहीं रहता है। हाँ, लेकिन जैसे आपका जो वैरायटी है कौन सी, जो वैरायटी आपकी है कौन सी, grand Naine, robusta, dwarf Cavendish, red banana, Nendran, Poovan और आपकी रस थाली, ठीक है, कैवेंडिश ग्रुप, ये वाली जो वैरायटी है ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आपने एक लाल वेलची का भी नाम सुना होगा, अगर शायद आपने सुना हो नाम, आपने इमेज में कहीं देखा होगा कि रेड कलर का एक बनाना होता है, देखा है आपने? किसने किसने देखा है ये बताओ। बिल्कुल, उसका जो जैसे बनाना का कलर येलो होता है ऊपर का, ऐसे उसके कलर ऊपर लाल होता है, तो वो आपका रेड बनाना होता है। कौन सा? रेड बनाना होता है, ठीक है। और एक उसका दूसरा नाम और है, लाल वेलची वैरायटी है, जो मोस्टली साउथ इंडिया में अब इस टाइम पे ग्रो कराई जा रही है, ठीक है। नॉर्थ इंडिया में तो पॉपुलर नहीं है, लेकिन साउथ इंडिया में वो ग्रो कराई जा रही है, ठीक है। इतनी बात समझ में आई बच्चा? समझ में आई कि नहीं आई? <coughs> अब बात करते हैं सीजन ऑफ प्लांटिंग। तो सबसे पहले बात करते हैं किसकी, कहाँ पे वेटलैंड में प्लांटिंग करते हैं, ठीक है। वेटलैंड में प्लांटिंग करते हैं तो देखते हैं फरवरी और अप्रैल के महीने में प्लांटिंग करते हैं। कौन कौन सी वैरायटी यहाँ पे लिखी है, पूवन, रस्थाली, मोन्थन, कपूरवल्ली और नेपूवन, ठीक है। ये वैरायटियां हैं जो कहाँ पे वेटलैंड्स में आपकी प्लांट की जाती हैं। इतनी बात समझ में आ रही बच्चों? समझ में आ रही कि नहीं आ रही ये बताओ, समझ में आ रही है? ठीक है, ये बात समझ में आ रही है फरवरी से अप्रैल के महीने में, ठीक है। तुम आप लोग कमेंट नहीं करते हो। पूवन, रस्थाली, मोन्थन, कपूरवल्ली, नेपूवन। अब मार्च और किसमें, अप्रैल और मई के महीने की बात करी जाए तो नेंद्रन और आपकी रोबस्टा, ये थोड़ी सी आपकी लेट प्लांटिंग की जाती है, ठीक है। इतनी बात समझ में आई, लेट प्लांटिंग इनकी की जाती है। उसके बाद बात करें गार्डन लैंड्स की, तो गार्डन लैंड में आप जनवरी, फरवरी और नवंबर, दिसंबर, कब? जनवरी, फरवरी और नवंबर, दिसंबर में आपकी प्लांटिंग इनकी की जाती है, ठीक है। इतनी बात समझ में आई बच्चा? उसके बाद हिल बनाना की बात करें, जो पहाड़ी रीजन है वहां पे अगर प्लांटिंग की बात करते हैं तो वहां पे आपका कब, अप्रैल से मई के लेके, ठीक है। ये पलानी हिल्स साउथ इंडिया में पाई जाती हैं, तो वहां की बात कर रहा है। जून से अगस्त में सिरुमलाई में, कहाँ पे? सिरुमलाई में। ये साउथ इंडिया की है क्योंकि वहाँ पे हिली रीजन है, तो ये वहाँ पे उस हिसाब से ज़्यादा रहता है, ठीक है। इतनी बात आपको समझ में आ रही है? चलो अब आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं प्रोपोगेशन की। किसकी?
तो मुझे कमेंट करके ये बताओ कि अगर प्रोपोगेशन सकर से करना है तो सकर का जो वेट होता है वो कितना होना चाहिए। देखें किसको किसको मालूम है, जल्दी से बताओ कमेंट करके कि सकर का जो वेट है वो कितना होना चाहिए, कितना वेट सकर का सफिशिएंट होता है प्रोपोगेशन के लिए। ठीक है, स्वाड सकर का जो वेट होता है वो कितना होना चाहिए, ठीक है, बताओ जल्दी से। स्वाड सकर की बात करें तो suckers will with a well developed base and pointed tip having narrow sward and shaped leaf blade in the early stage. ठीक है, इतना आपको यहाँ पे समझ में आ रहा होगा कि स्वाड सकर से प्रोपोगेशन करते हैं बेसिकली। देखो स्वाड सकर का मतलब स्वाड मीन्स होता है तलवार। जब आपने नया आ, वो देखा होगा ना प्लांट के बगल में जब नया आ, उसका ये सकर्स निकलते हैं तो एकदम कैसे कैसे होते हैं, एकदम पॉइंटेड होते हैं, नोक में होते हैं कि नहीं होते हैं, तो उसलिए ये बता रहा है कि इसको स्वाड सकर कहते हैं। वाटर सकर या ब्रॉड लीफ सकर, इनसे मोस्टली ज़्यादा प्रोपोगेशन हम लोग करते नहीं है। ठीक है, इतनी बात आपको समझ में आ रही होगी। सकर्स विद सुपरफिशियल ऑरिजिन और origin bearing broad leaves, sward sucker more vigorous, grow faster and come to bearing early. इसीलिए स्वाड सकर का इस्तेमाल करते हैं। स्वाड सकर का जो साइज होता है, जो मैंने आपसे वेट पूछा, किसी ने कमेंट नहीं किया है, मैं आपको बता दूं साढ़े सात सौ ग्राम, कितना, सात सौ पचास ग्राम जो होता है वो सफिशिएंट होता है। और यहाँ से क्वेश्चन आपके बनते हैं। 750 ग्राम वेट जो होता है स्वाड सकर का वो कैसा होता है, वो परफेक्ट होता है। ठीक है, इतनी बात समझ में आई। चलो अब आगे देखते हैं। 300 से 400 ग्राम, I guess नहीं बच्चा, 300 से 400 ग्राम नहीं होता है, साढ़े सात सौ ग्राम होता है। साढ़े सात सौ ग्राम ही बढ़िया परफेक्ट होता है। ठीक है, अब बात करते हैं इंटरकल्चर ऑपरेशन की। तो एक तो लिखा है digging at bi monthly interval and earthing up. तो पहले तो डिगिंग अप करनी पड़ती है, ठीक है, कि जो प्लांट आपने लगाया है उसके आसपास आपको दो महीने में एक बार मिट्टी चढ़ानी होती है। उसके बाद बात करते हैं डी सकर। डी सकर, डी सकर इससे बना है क्या, डी सकरिंग। क्या बना है, इससे बना है डी सकरिंग। बात समझ में आई? डी सकरिंग यानी कि सकर्स को हटाना, प्रून द साइड सकर्स में लिखा है, prune the side sucker at monthly interval. ठीक है, यानी कि जब आपका प्लांट क्या कर रहा होता है, जब आपका प्लांट ग्रो कर रहा होता है तब आपको क्या करना होता है, तब आपको ये साइड वाले जो सकर्स होते हैं इनको हटाना होता है। क्यों? क्योंकि अगर आप साइड वाले सकर्स नहीं हटाएंगे तो ये वाले जो सकर्स होते हैं ये कहाँ से जुड़े होते हैं, ये आपके जुड़े होते हैं सीधे मेन स्टेम से।
और सीधे मेन स्टेम से जुड़े होने से क्या फायदा होता है कि जो एनर्जी है वो सबसे ज्यादा इन्हीं के पास जाती है, यानी कि प्लांट्स के इन्फ्लोरिसेंस पे या उसकी लीव्स पे एनर्जी बाद में जाएगी, जाएगी पहले कहाँ, क्यों? क्योंकि सीधे मेन सिस्टम से जुड़े होते हैं, तो इनकी ग्रोथ बहुत फास्ट होती है। अगर आप इनको नहीं काटोगे तो एक पेड़ में कम से कम तीन चार और साइड में ग्रो कर जाएंगे, और वो तीन चार अगर ग्रो कर गए तो आपका हो गया काम खत्म। तो आपकी जो मेन क्रॉप है, यानी कि जहां पे इन्फ्लोरिसेंस बनने के लिए, यानी कि फ्लावर को जो एनर्जी चाहिए वो वहां न जाके कहाँ जा रही, वो स्वाड सकर पे, सकर्स पे जा रही है, और वो क्या कर देंगे, वो आपकी प्रोडक्ट को खराब कर देंगे, यानी कि आपके फ्रूट को, आपके बनाना के प्लांट को क्या कर देंगे, बर्बाद कर देंगे। ठीक है, इसलिए इनका डी सकरिंग करना बहुत जरूरी होता है। क्या करना, इनका डी सकरिंग करना बहुत जरूरी होता है। अगर आप इनका डी सकरिंग नहीं करेंगे तो फिर क्या हो जाएगा, तो आपका प्लांट जो है वो बेकार हो जाएगा, क्योंकि उसके आसपास और प्लांट आ जाएंगे, काम खत्म। तो इसको करते कैसे हैं डी सकरिंग, देखो इसको करते हैं, या तो आप इसको कट कर दो, ठीक है, कट कर दो एक तरीका, ठीक है। दूसरा तरीका है कि आप इस पे कैरोसिन ऑयल डाल दो, क्या, कैरोसिन, ठीक है, कैरोसिन ऑयल, हिंदी में लिख लो यार, कैरोसिन ऑयल डाल दो, ठीक है। कैरोसिन ऑयल समझते हो ना, मिट्टी का तेल भैया, मिट्टी का तेल तो जानते हो यो, क्यों नहीं जाना तो, हाँ मिट्टी का तेल, कैरोसिन ऑयल उसी को कहते हैं, ठीक है। या तो मिट्टी का तेल या कैरोसिन ऑयल उस पर पोर कर दो, पहले उसको क्रश करो और क्रश करने का उस पर पोर कर दो। तो ये दो तरीके हैं, या तो कट कर दो या तो कैरोसिन ऑयल डाल दो, ठीक है। उसके बाद लिखा है dry and dead leaves and remove and burn. इसको क्या कहते हैं, देखो मैंने अब की बार ना, अब की बार एक तरीके से डेफिनेशन लिखी है और इसके जो टर्म्स है वो नहीं लिखे हैं, तो ये समझो। अब यहां से ये कह रहा है कि dry and dead leaves are removed and burned. इसको क्या कहते हैं, इसको कहते हैं ट्रेसिंग। क्या कहते हैं, ट्रेसिंग, ठीक है। जब ट्रेसिंग करनी होती है तो जो भी बनाना की लीव्स होती हैं, जो साइड वाली नीचे वाली लीव्स होती हैं, जैसे जैसे प्लांट ऊपर ग्रो करेगा साइड वाली लीव्स क्या करेंगी, आपकी सूखने लगती हैं, तो उनको रिमूव करना, हटाना, जलाना, वो सब किसमें आता है, ट्रेसिंग में आता है, ठीक है। उसके आगे की बात करें कि मेल फ्लावर क्या, removed a week after opening of the last hand. Hand का मतलब समझ रहे हो, ये हाथ वाला हाथ नहीं, वो हैंड जिसमें जो आप खरीदने जाते हो ना बाजार से कि एक दर्जन केला दे दो और केले में पूरे बारह फिंगर लेके आते हो, तो वो जो पूरा बंडल ऐसे गोल वाला होता है ना, उसको हैंड बोलते हैं, ठीक है, समझ रहे हो। और जो केले होते हैं उनको फिंगर बोला जाता है इस भाषा में, आप समझ लो एग्रीकल्चर के उसमें, कि जो हाथ होता है उसको हाथ नहीं, हैंड उसको नहीं, केला जहां पे जुड़ा हुआ होता है, जो ऊपर इतना मोटा हिस्सा होता है ना, उस मोटे उससे को, उसको, उस पे जो पूरा जुड़ा होता है उसको हैंड कहते हैं। और उसमें जो केले होते हैं एक दो तीन जो गिन के बारह देता है वो आपकी फिंगर्स होती हैं। क्या कहते हैं उनको? उनको फिंगर्स कहते हैं। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है बच्चा? ठीक है, तो वो आपके फिंगर्स होते हैं। तो ये कह रहा है मेल फ्लावर को हटाना क्या कहलाता है? जल्दी से बताओ कमेंट करके, किसको किसको पता है कि male removal of male flower after opening of last hand, यानी कि जब फर्टिलाइजेशन की प्रोसेस कंप्लीट हो जाती है तो उसको क्या कहते हैं? उसको कह, क्या कहते हैं बताओ जल्दी से, क्या कहते हैं जल्दी से? पता नहीं है तुम लोगों को, कमेंट नहीं कर रहे हो, फटाक से करो। जैसे कुछ पूछते हैं सो वैसे तो आप लोग चले जाते हो। बताओ क्या कहते हैं? नहीं पता किसी को? अब कोई जवाब नहीं दे रहा है। भैया कहते हैं इसको डेनावेलिंग। क्या कहते हैं? डेनावेलिंग। ठीक है, removal of male flower is known as denaveling. क्या कहते हैं? डेनावेलिंग कहते हैं। ठीक है, मेल फ्लावर को हटा दिया जाता है, यहाँ से क्वेश्चंस बनते हैं। मेल फ्लावर को हटाने की जो प्रोसेस है उसको डेनावेलिंग कहते हैं। ठीक है, क्या कहते हैं? डेनावेलिंग कहते हैं। और इस पे लिखा है bunch emergence propping the tree are support with the bamboos और casuarina poles to avoid the damage by wind. मैं आपको पीछे पढ़ा रहा था, हाँ मधु ने देखो बताया है कि डेनावेलिंग कहते हैं। ठीक है, तो मैं पीछे आपको पढ़ा रहा था, मैंने आपको बताया था जब मैं विंड की बात कर रहा था कि सही तो लिखा था बच्चा, क्या दिक्कत थी? स्पेलिंग तो थोड़ी बहुत मिस्टेक चल जाती है, कोई दिक्कत नहीं है ना, कोई बात नहीं, ठीक है, अच्छा है। तो मैं आपको जब पढ़ा रहा था तो मैंने आपको बताया था कि प्रॉपिंग क्या होती है। जब विंड की स्पीड ज़्यादा होती है तो हम उससे बचाने के लिए प्रॉपिंग करते हैं, मैंने आपको बताया था। ये देखो लिखा है प्रॉपिंग, क्या लिखा है? प्रॉपिंग। प्रॉपिंग का मतलब होता है कि प्लांट्स को सपोर्ट देना। क्या करना? प्लांट को सपोर्ट देना ही क्या कहलाता है? आपका प्रॉपिंग कहलाता है। क्यों? ताकि विंड की स्पीड जब ज़्यादा हो उससे बच सके। दूसरी बात, जब बंच का इमरजेंस हो, किसका? बंच का इमरजेंस हो, किसका? बंच का जब इमरजेंस हो तो उसके लिए भी आपका क्या हो, उसके लिए भी आपको आ, उसमें भी सहायता करे। ठीक है, प्रॉपिंग, हाँ बच्चा स्पेलिंग गलत लिखा है। फिर डाइकोगैमी किसे कहते हैं? डाइकोगैमी किसे कहते हैं? हाँ सर टाइपिंग मिस्टेक थी, डेनावेलिंग राइट है, कोई बात नहीं बच्चा, टाइपिंग मिस्टेक होती है।
अच्छा, तो आप कह रहे हैं कि उसको डेनावेलिंग नहीं, उसको डाइकोगैमी कहते हैं, आप यही तो कहना चाह रहे हैं। डाइकोगैमी एक तरीके से क्रॉस पॉलिनेशन बढ़ाने के लिए होता है। डाइकोगैमी में प्रोटेंडरी और प्रोटोगाइनस दो तरीके के फ्लावर्स होते हैं, ठीक है। कैसे? प्रोटेंडरी और प्रोटोगाइनस। बच्चा हम यहाँ पे उसके फ्लावर्स की बात नहीं कर रहे, मुझे मालूम है कि जो आप कह रहे हैं कि मैं कह रहा हूं कि जब फीमेल फेज कंप्लीट हो जाता है, यानी कि जब फीमेल का फर्टिलाइजेशन हो जाता है, उसके बाद हम नर फ्लावर को निकाल देते हैं, उस निकालने की प्रोसेस को हम डेनावेलिंग कहते हैं, ठीक है। बात समझ में आई जरनैल सिंह? बच्चा बात समझ में आई? ठीक है, उसको हम डेनावेलिंग कहते हैं। डाइकोगैमी में प्रोटेंड्री और प्रोटोगाइनस दो टाइप के होते हैं। प्रोटोगाइनस में जिसमें फीमेल पहले मैच्योर होती है और प्रोटोगाइनी सॉरी प्रोटेंड्री जिसमें मेल पहले मैच्योर होता है, ठीक है, वो अलग चीज है। बात समझ में आ रही बच्चा कि नहीं आई? <coughs> ठीक है, ये आपकी प्रॉपिंग हो गई। चलो आगे बढ़ते हैं। एक टर्म और होता है, ये क्या है? मैटॉकिंग। क्या होता है मैटॉकिंग? जब आपका प्लांट्स प्रोड्यूस कर लेता है क्या, जब आपका प्लांट पूरा प्रोडक्शन कर लेता है, यानी कि उसमें बंच और सारी चीजें डेवलप हो जाती हैं, यानी कि वो अपनी लाइफ साइकिल कंप्लीट कर लेता है, उसके बाद हम उसको क्या करते हैं, काट के अलग कर देते हैं, ठीक है। क्या कर देते हैं, उसके स्टेम से उसको काट के अलग कर देते हैं। तो उस प्रोसेस को क्या कहते हैं, उस प्रोसेस को मैटॉकिंग कहते हैं। बात समझ में आई? After harvest of the bunch, bunch के हार्वेस्ट के बाद the plant stem should be cut in किसमें, stages at least after 30 to 45 days to facilitate mobilization of the nutrients from the mother to the developing ratoon plant. देखो बच्चा, आपका जो मेन प्लांट था, ठीक है, जो आपका मेन प्लांट था उसके आसपास मैंने आपको बताया था ना सकर ग्रो करते हैं, ग्रो करते हैं सकर, मैंने आपको बताया था ना कि उसके आसपास सकर्स ग्रो करते हैं, तो हम उनकी डी सकरिंग करते हैं। लेकिन जब हम लास्ट फेज पे पहुंच जाते हैं तो लास्ट फेज में पहुंचने के बाद क्या होता है कि 30 से 45 दिन बाद जो साइड के सकर्स होते हैं उनमें से किसी को सेलेक्ट करके क्या करते हैं, एक को डेवलप कर लेते हैं और जो हमारा मेन प्लांट है उसको हम काट देते हैं, ताकि जो ये ये वाले प्लांट्स हैं जो हमने चूज किए हैं किसके लिए, रैटून के लिए। ये तो आपको पता होगा कि बनाना में सिर्फ एक ही बार प्रोडक्शन होता है, उसके बाद उसमें दोबारा प्रोडक्शन नहीं होता है, यानी कि उसको फिर आपको रैटून लेना पड़ेगा या दूसरा प्लांट आपको ग्रो कराना पड़ेगा। तो वही सेम कंडीशन करते हैं। तो इसमें भी आता है कि स्यूडो स्टेम से कट करने, मतलब आफ्टर हार्वेस्टिंग हमको क्या करते हैं, प्लांट्स को हटाने की जो प्रोसेस है उसको क्या कहते हैं, तो उसको मेटॉकिंग कहते हैं। ठीक है, इतनी बात समझ में आई बच्चा? चलो अब आगे देखते हैं। ये है बंच कवर, ये एक तरीके की, ये आपकी इंटरकल्चर ऑपरेशंस में ही आते हैं। बंच कवर का मतलब है कि जब आपका बंच तैयार होता है तो उसको कवर किया जाता है। क्यों कवर किया जाता है? ताकि उस पर फंगस का अटैक ना हो, इंसेक्ट का अटैक ना हो। ठीक है, इन सारे अटैक्स को बचाने के लिए हम बंच कवर का इस्तेमाल करते हैं। यहाँ से क्वेश्चन आपका बनता है, use transparent polythene sieves with two percent during cool season and four percent during कैसा, समर सीजन। जो क्वेश्चन यहाँ से बनता है वो क्वेश्चन बनता है कि पॉलीथीन सीप्स, यानी कि सीप्स का मतलब होता है जालीदार, ठीक है, बहुत ज्यादा जालीदार। सीप्स का मतलब चलनी देखे हो ना, जिसपे घर पे आटा वाटा छानते हैं, इतना तो पता होगा ना, ठीक है, एग्रीकल्चर वाले हो, देसी लोग हो गए हैं। तो जो आपकी सीप्स हैं वो कितनी, कूल सीजन में उसके सीप्स का परसेंटेज कम होता है और वार्म सीजन में सीप्स का परसेंटेज ज़्यादा होता है। क्यों? क्योंकि आपको पता है कि वार्म सीजन में ह्यूमिडिटी बढ़ेगी, वेंटिलेशन आपको ज़्यादा चाहिए होगा। ठीक है, इतनी बात समझ में आई। Season ventilation, sieves with two percent and four percent ventilation, ये परसेंटेज से क्वेश्चन बनता है। ठीक है बच्चा, to cover the bunches immediately after opening of the hand, जैसे ही आपके हैंड की ओपनिंग, यानी कि जैसे ही फिंगर्स डेवलप होने लगती हैं वैसे ही क्या कर दिया जाता है, वैसे ही इसको कवर कर दिया जाता है। ठीक है, इतनी बात समझ में आ रही बच्चा? आप लोग कमेंट नहीं करते हो, समझ में आ रही कि नहीं आ रही है? ठीक है, उसके बाद बात करते हैं इंटरक्रॉपिंग की, कि हम बनाना के फील्ड में कौन-कौन सी इंटरक्रॉप कर सकते हैं। तो leguminous vegetable, beet root, elephant foot yam और sun hemp. Avoid growing cucurbitaceous vegetable. क्यों? बाकी सब तो हम ग्रो कर रहे हैं, वेजिटेबल ग्रो कर रहे हैं, बीट रूट ग्रो कर रहे हैं, एलिफेंट फूट याम ग्रो कर रहे हैं, इवन सन हेम्प तक ग्रो कर रहे हैं फर्टिलिटी स्टेटस को बढ़ाने के लिए, लेकिन हम कुकुरबिटेसियस वेजिटेबल को क्यों नहीं ग्रो कर रहे हैं? कोई बता सकता है? हाँ, कोई बता सकता है कि हम कुकुरबिटेसियस वेजिटेबल को क्यों नहीं ग्रो कर रहे हैं? कमेंट करो बच्चा, फिर देखें, कमेंट करो जल्दी से, बताओ भाई। यस सर, क्या आरुषि जो पूछा है वो बताओ, क्यों नहीं ग्रो करते हैं?
सर बंच कवर के लिए ब्लू फिल्म यूज क्यों करते हैं, स्पेसिफिक कलर का कुछ रीजन होता है? हाँ बच्चा, बिल्कुल कलर, बिल्कुल रीजन होता है, बिल्कुल सही क्वेश्चन आपने किया है। स्पेसिफिक कलर का बिल्कुल रीजन होता है। देखो जैसे आप मल्च में स्पेसिफिक जब आप इस्तेमाल करते हैं तो उसमें येलो, आपका ट्रांसपेरेंट, आपका साइनी अलग अलग तरीके से होता है, ऐसे ही इसमें ब्लू कलर का इस्तेमाल करते हैं, बिल्कुल करते हैं, बिल्कुल सही क्वेश्चन आपने कहा है। देखो ब्लू कलर जो होता है वो एक तो एफिड को दूर रखता है, एफिड को एज ए रिपेलेंट, यानी कि एफिड के लिए वो जो कलर है वो थोड़ा सा खतरनाक होता है, एज ए रिपेलेंट काम करता है, जिस वजह से हम क्या करते हैं, ब्लू कलर का इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, बात समझ में आई। ब्लू कलर एफिड के लिए, यानी कि स्पेशली अगर एफिड की बात करें तो वो रिपेलेंट होता है, वाइट फ्लाई के लिए भी होता है लेकिन उतना कम होता है, लेकिन एफिड के लिए आपका होता है। जैसे ही आपने येलो स्टिकी टेप देखा होगा, ठीक है, येलो स्टिकी टेप इंसेक्ट को अट्रैक्ट करने के लिए होता है, ऐसे ही ब्लू स्टिकी टेप भी आता है, वो भी किसके लिए होता है, वो आपके वाइट फ्लाई और एफिड वगैरह के लिए भी इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, इतनी बात समझ में आई, क्योंकि आपको पता है कि बनाना में मैंने आपको बताया था कि पेंटालोनिया नाइग्रोनर्वोसा एफिड जो होता है वो सबसे ज़्यादा वो करता है। और देखो अगर बंच खुले रहेंगे तो आपका जो सैप है वो सक करेंगे और क्वालिटी को ख़राब करेंगे, इसलिए सीव का इस्तेमाल किया जाता है। बात समझ में आई प्रागनेश, बात समझ में आई बच्चा? ठीक है, तो इसलिए ब्लू कलर का इस्तेमाल करते हैं। अगर ब्लू कलर कहीं कहीं जहां पे डिजीज की सीवियरिटी नहीं होती है, जहां पे डिजीज सॉरी जहां पे इंसेक्ट की सीवियरिटी नहीं होती है वहां पे ट्रांसपेरेंट पॉलीथीन का भी इस्तेमाल कर सक करते हैं और कर सकते हैं। देखो कुकुरबिटिस, हाँ आपने सही कहा कि वाइन की वजह से। देखो कुकुरबिटेसियस जो वेजिटेबल्स होती हैं वो क्या करती हैं, वो उनकी जो ग्रोथ होती है बहुत लंबी होती है, वो स्प्रेड करती हैं पूरी जगह पे। तो जब वो स्प्रेड करेंगी तो वो साथ में क्या करेंगी, वो साथ में प्लांट के ऊपर भी चढ़ने की कोशिश करेंगी, जिससे एक तो प्लांट्स इतना ज़्यादा मजबूत नहीं होता है और अगर वो उस पर चढ़ जाएंगी तो फिर वो दिक्कत करती हैं, जिस वजह से कुकुरबिटेसियस वेजिटेबल को ग्रो नहीं कराया जाता है। ठीक है, बाकी कोई वैसा रीज़न नहीं है। सर बनाना हैवी फीडर है तो शायद न्यूट्रिएंट्स कंपटीशन की वजह से कुकुरबिट्स अवॉइड करते हैं। हाँ ये कह सकते हैं, लेकिन इसका कोई स्पेसिफिक रीज़न नहीं है बच्चा। जो स्पेसिफिक रीज़न है वो सिर्फ ये है क्योंकि उनकी जो कुकुरबिटेसी की ग्रोथ होती है फास्ट होती है और बनाना में बहुत ज़्यादा डिस्टेंस नहीं होती है, तो डिस्टेंस कम होने की वजह से वो उनके ऊपर चढ़ सकती हैं, जिसकी वजह से, और आपको मालूम है कि बनाना एक हर्बेसियस प्लांट है, उसका स्टेम इतना स्ट्रांग नहीं होता है। जब स्टेम स्ट्रांग नहीं होगा और अगर मान लो उस पर वेजिटेबल्स ग्रो कर रही हैं, उसके ऊपर सपोर्ट ले रही हैं, तो फिर वो बनाना के लिए दिक्कत खड़ी कर सकती हैं। ठीक है, इसलिए आपका कुकुरबिटेशियस वेजिटेबल्स ग्रो नहीं करती। इतनी बात समझ में आई? चलो आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर की। किसकी? फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर की बात करते हैं। मैंने आपको बताया था कि एक फिजियोलॉजिकल कोटा वजही होता है, एक मैंने आपको बताया था नीर वजही होता है, शायद आपको याद होंगे। ठीक है, जो उड़ीसा वाली जो क्लास होती है उसमें हमने आपको बताया था, ओपीएससी वाली जो आपकी क्लास होती है उसमें हमने आपको बताया था कि कोटा वजही और नीर वजही होते हैं। ठीक है, उसके बाद दूसरा यहाँ पे लिखा है हार्ड लंप। क्या लिखा है? हार्ड लंप। ठीक है, हार्ड लंप पे क्या होता है? It is characterized by pinkish brown firm pulp than the usual soft pulp occurs in the cultivar Rasthali. ठीक है, कैसा होता है कि जो पल्प होता है वो पिंकिश ब्राउन हो जाता है। ठीक है, और एक चीज और हो जाती है कि जो अब आप जब आप इसको टेस्ट करेंगे बनाना को, तो आपको ऐसा महसूस होगा कि जैसे आप कच्चा बनाना खा रहे हो। क्या खा रहे हो? कच्चा बनाना खा रहे हो, तो वैसा आपको इसमें टेस्ट मिलता है, लाइक इमेच्योर और अनराइप फ्रूट, यानी कि हार्ड लंप में आपको, क्योंकि जब आप कच्चा बनाना खाते हैं तो एज कंपेयर टू पके के वो थोड़ा सा कच्चा होता है, होता है हार्ड होता है। कच्चा बनाना आपको मालूम हार्ड होता है, जब सब्जी के लिए आप लाओ उसको काटो तो हार्ड होता है ना, तो वैसा ही सेम यहाँ पे महसूस होता है, इसीलिए इसको क्या कहा गया है? हार्ड लंप कहा गया है। ठीक है, टू फोर डी एक हज़ार पीपीएम का अगर आप स्प्रे करेंगे, किसका? Two four D one thousand PPM का अगर आप स्प्रे करेंगे तो आप इसको कंट्रोल पा सकते हैं। ठीक है, किसको पा सकते हैं। उसके बाद बात करते हैं वायरल डिजीज की। किसकी? वायरल डिजीज की। बनाना बंची टाइप वायरस होता है। मैंने आपको बताया था कि बनाना जो बंची टाइप वायरस है किसके द्वारा होता है, किसके द्वारा होता है? हाँ लिखा है फिर वो सामने नहीं बता रहे हो तुम लोग। किसके द्वारा होता है? पेंटालोनिया नाइग्रोनर्वोसा के द्वारा होता है। वायरस है तो भैया वायरस से होगा ना, एफिड से किससे हो? एफिड से ट्रांसमिटेड होता है। कौन सा एफिड है? पेंटालोनिया नाइग्रोनर्वोसा। अब इसकी जो इंपॉर्टेंट बातें हैं वो सुनो। ये सबसे पहले ट्रांस मतलब देखा कब किया गया था, रिपोर्ट कब किया गया था या ऑब्जर्व कब किया गया था, तो अट्ठारह सौ इक्यानवे में। अब मुझे कमेंट करके बताओ कि अट्ठारह सौ इक्यानवे में और क्या रिपोर्ट किया गया था जो मैंने आपको पढ़ाया है। जिन्होंने पढ़ा होगा वो बता पाएंगे, कमेंट में लिखो फटाक से कि अट्ठारह सौ इक्यानवे को और क्या हुआ था। ठीक है, तो बनाना बंची टॉप जो है, ये बनाना बंची टॉप जो वायरस है वो अट्ठारह सौ इक्यानवे में रिपोर्ट किया गया था। वो भी कहाँ पे? वो भी आपका फिजी में। कहाँ पे? आपका फिजी में। फिजी शहर है, फिजी आपका देश है, शहर नहीं है। क्या है? अरे रुको यार, साफ करके बनाते हैं। कहाँ पे? अट्ठारह सौ इक्यानवे में फिजी में, एफ आई जे आई। ठीक, अब साफ दिख रहा होगा। ठीक है, बताओ भैया अट्ठारह सौ इक्यानवे में और क्या हुआ था? किसी को नहीं पता, कोई कमेंट नहीं कर रहा है, कैसे हो यार तुम लोग, हैं? बताओ भैया कैसे हो बच्चों? अट्ठारह सौ इक्यानवे में बनाना बंची टॉप आपका देखा गया था, किसके द्वारा होता है? एफिड के द्वारा होता है, जिस एफिड का नाम है पेंटालोनिया नाइग्रोनर्वोसा। ये बहुत बार पूछा गया है। ठीक है, मधु ने बताया है सिर्फ कि मैंगो मालफॉर्मेशन होता है, कहाँ पे होता है ये नहीं बताया। मैंगो मालफॉर्मेशन बिल्कुल सही बात कही है, मैंगो मालफॉर्मेशन भी अट्ठारह सौ इक्यानवे में रिपोर्ट किया गया था, लेकिन कहाँ पे? बिहार में। कहाँ पे? बिहार में। अंकित बता रहे हैं mango malformation first time report हुआ था। हाँ हुआ था, बिल्कुल सही बात बताई है, दो लोगों ने सिर्फ बताया है। उन्नीस सौ इक्यासी, उन्नीस सौ इक्यासी नहीं है बाबू, उन्नीस सौ इक्यासी नहीं है, उन्नीस सौ इक्यासी को दिन गुजरे कहाँ हुए हैं, हैं? अट्ठारह सौ इक्यानवे है, अट्ठारह सौ क्या है? अट्ठारह सौ इक्यानवे है बिहार में। हाँ बिल्कुल सही बात, कहाँ पे? बिहार में। कहाँ पे है? बिहार में। ठीक है, इतना समझ में आया कि नहीं आया ये बताओ। अट्ठारह सौ इक्यानवे में बबुआ बिहार में, हाँ बिल्कुल सही बात। ठीक है, कहाँ पे? बिहार में। इतना समझ में आया कि नहीं आया? फिजी एक देश है जहां पे सबसे पहले अट्ठारह सौ इक्यानवे में आपका बनाना बंची टॉप वायरस निकाला गया था। क्यों? क्योंकि ये कोस्टल रीजन कंट्रीज हैं, यहाँ पे बनाना बहुत पहले से होता है। तो और आगे देखते हैं, पनामा विल्ट का भी आपने जैसे नाम सुना होगा, तो देखो ये रहा Panama wilt, fungal disease of banana. ये है आपका पनाना, पनामा विल्ट, फ्यूजेरियम ऑक्सीस्पोरम, ये पैथोजेनिक या फ्यूजेरियम स्पीसीज क्यूबेंसे, या इसको आप पैथोजेनिक स्पीसीज भी क्यूबेंसे बोल सकते हैं। पनामा जो विल्ट होता है ये एक फंगस के द्वारा होता है। किसके द्वारा होता है? आपका फंगस के द्वारा होता है। Yellowing of leaf blades, leaves wither and petiole breaks और buckles and hang around The pseudostem, longitudinal splitting of pseudostem and subsequent death of entire plant. ठीक है, ये सारे सिम्टम्स हैं। देखो बच्चा, ये सिम्टम्स आपसे नहीं पूछेगा, आपसे सिर्फ अगर जो क्वेश्चन बनेंगे वो क्वेश्चन बनते हैं कि डिजीज़ जो है वो उसका नाम क्या है, किस कॉजल ऑर्गेनिज्म से हो रही है, और उसके साथ साथ ये फंगस है, वायरस है, बैक्टीरिया है, ये पूछा जाता है। ठीक है, कंट्रोल के लिए आपको क्या करना है, remove of the infested plant and application of lime दो किलोग्राम पर पिट, यानी कि पर प्लांट दो किलोग्राम या पर, जब गड्ढा आप बना रहे होते हैं तो उसमें प्लांटेशन से पहले आपको ये डालना है। क्यों? क्योंकि ये बहुत ज़्यादा सीवियर होती है। आपको पता है कि पनामा, पनामा एक क्या है, पनामा एक शहर है, ठीक है, पनामा नहर आपने सुनी होगी, ठीक है, तो ये वहीं पे, वहीं इसके हिसाब से इसका नाम पड़ा है। And leave it fallow for six month, यानी कि दो इतना डाल के क्या करो, छः महीने के लिए छोड़ दो। Growing resistant variety like dwarf Cavendish, Poovan and Nendran, ये कैसी है? ये आपकी पनामा विल्ट रेसिस्टेंट वैरायटी है। कैसी है? पनामा विल्ट रेसिस्टेंट वैरायटी है। कौन कौन सी? आपकी ड्वार्फ कैवेंडिश, पूवन और नेंद्रन, ये आपकी कैसी वैरायटी है? इतना समझ में आया बच्चा? तीन आपकी ये ड्वार्फ रेसिस्टेंट, सॉरी ड्वार्फ कह रहा हूँ, माफ करना, ये आपकी पनामा विल्ट रेसिस्टेंट वैरायटी है। चलिए आगे बात करते हैं। ये आपका आज का सेशन यहाँ पे कंप्लीट होता है। ठीक है, इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी। अभी भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो हम लोग कल से फिर डिस्कस करेंगे। कल हम लोग नई क्रॉप के साथ फिर मिलेंगे। ये बच्चों एग्रीकल्चर के आपके बैच पैक्स बैच हैं, जो एग्रीकल्चर महापैक है और ये एग्रीकल्चर का कंप्लीट फाउंडेशन कोर्स है। जो बच्चे परचेज करना चाहें वो कर सकते हैं, वो आपकी मर्जी पे। आपको लगता है कि आपको अपनी ए, क्लास को या अपनी ए, तैयारी को और बूस्टअप करना है तो परचेज कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कि आपका सारा काम यूट्यूब से चल जाएगा तो बहुत अच्छी बात है। आप लोगों के साथ हम हैं, हम आपको रोज़ शाम को सात बजे यहीं पे मिलेंगे अपनी क्लास के साथ। ये क्लास आपके साथ बराबर चलती रहेगी। क्लास आपको अच्छी लगती है कि नहीं लगती आप लोग बताते ही नहीं हो। ठीक है, हम लोग इतनी मेहनत करते हैं और आप बताते नहीं हो। तो जो बच्चे परचेस करना चाहें वो इसको परचेस कर सकते हैं, वो आपकी अपनी इच्छा के ऊपर है। अगर आपको लगता है आपको नीड समझ में आती है तो आप इसको परचेस कर सकते हैं। वाई चार सौ तैंतालीस मेरा कोड है, वाई चार सौ तैंतालीस लगा के आप मैक्सिमम डिस्काउंट पा सकते हैं। सिंपली आपको वेबसाइट पे जाना है या ऐप पे जाना है, वहाँ पे आप इसको लगा के 77% तक का डिस्काउंट पा सकते हैं। ठीक है बच्चों, तो ये थी आज की हमारी क्लास। किसी को कोई डाउट हो, कोई क्वेरी हो तो आप प्लीज़ ज़रूर कमेंट करिए, उस पर लिखिए, मैं आपको एक्सप्लेन करूँगा। ठीक है, और अगर क्लास अच्छी लगा करे तो इसको प्लीज़ शेयर करिया करिए।
सब्सक्राइब करो और दोस्तों को शेयर करो, ताकि और लोग भी जो नहीं परचेज कर सकते बैच को, वो कम से कम यहाँ से तो पढ़ सकते हैं ना। ठीक है, शिक्षा पे सबका अधिकार होता है, सब लोगों को समान अधिकार मिलना चाहिए, सब लोग पढ़ सकते हैं। ठीक है बच्चों, तो कल फिर हम लोग मिलेंगे अपनी नई क्लास के साथ। साढ़े तीन बजे हम लोगों की ओपीएससी की बैच होती है। जो ओपीएससी वाले स्टूडेंट्स हैं वो आधे सेशन में आया सर, बट अच्छा नॉलेज मिला। कोई बात नहीं बच्चा, शाम को सात बजे जुड़ा करो। शाम को सात बजे से हम लोग लाइव होते हैं। कोशिश हमारी ये रहती है कि हम आपको अच्छे से अच्छा कंटेंट दें, तो यही मेरा उद्देश्य है। और आप लोगों के लिए बहुत सारी चीज़ें हैं जो बहुत सारे एग्जाम्स में काम आने वाली हैं। ठीक है, तो बच्चों कल हम लोग फिर जुड़ेंगे शाम को सात बजे अपनी इसी क्लास के साथ। तो जो बच्चे परचेज करना चाहें वो करें। इस पे सारे आपको रिकॉर्डेड वीडियो मिलेंगे, कोई वैसा सीन नहीं है। मेरे भी वीडियो इसमें horticulture के सारे मिलेंगे। ठीक है, आप इस कोड को लगा के अपना डिस्काउंट पा सकते हैं एज पर योर डिमांड। अगर आपको लगता है कि आपको नीड है तो आप परचेज कर सकते हैं। ठीक है, बाकी कोई ज़बरदस्ती नहीं है। Thank you Madhu, thank you Pragnesh, thank you बच्चों। जिन जिन लोगों को अच्छा लगा हो सेशन तो प्लीज़ शेयर करिएगा, ठीक है, ताकि आ, जो इसकी जो रीच है वो थोड़ी सी और बढ़े, ताकि और लोग इसका बेनिफिट ले सकें। तो मिलते हैं कल फिर शाम को सात बजे, और ओपीएससी वालों से हम मिलेंगे फिर दोपहर को साढ़े तीन बजे। तब तक अपना ध्यान रखिए और।